किसी भी ऑडियो रिसीवर मॉड्यूल में एक डी ई टी का ऑप्शन होता है, जो कि यहाँ पे होता है, जो ऑक्स इनपुट के साथ यहाँ पे जैक में दिया गया रहता है, डी ई टी का ऑप्शन होता है, जैसे कि इस मॉड्यूल में भी है और यहाँ पे भी जो ये पैनल है उसमें भी हमारा डी ई टी का ऑप्शन है। मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, यहाँ पे डी ई टी का ऑप्शन है। ये किस लिए होता है वो मैं आज की इस वीडियो में बताऊँगा, तो आप वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिए, फिर आपको समझ में आ जाएगा ये डी ई टी ऑप्शन आखिर होता क्या है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं यूलैक Electronics. और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको ऑडियो पैनल का एक ऐसा सेटिंग के बारे में बताने वाले हैं जो आज तक आपको किसी ने बताया नहीं होगा। यहाँ पे मेरे पास कुछ पैनल है जिसमें एक ऑप्शन है डी ई टी का, ठीक है। मैं आपको बैक साइड से मैं यहाँ दिखा रहा हूँ, ये यहाँ पे देख सकते हैं, जहाँ पे आपको ऑक्स मोड होता है वहीं पे होगा। यहाँ पे देख सकते हैं डी ई टी, मतलब यहाँ पे तो आप समझ सकते हैं कि ऑक्स लेफ्ट है, फिर ये आपका ऑक्स ग्राउंड है, फिर ऑक्स आर है, मतलब ऑडियो इनपुट आप इसमें दे सकते हो जब ये ऑक्स मोड पे होगा तो, ठीक है। और चौथा नंबर जो यहाँ पे ऑप्शन है डी ई टी का, वो किस काम के लिए होता है, तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में बताने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बता दूं दोस्तों कि ये सभी मॉड्यूल में ये ऑप्शन नहीं रहता है, किसी किसी मॉड्यूल में ये ऑप्शन रहता है। और ये ऑप्शन किस लिए होता है दोस्तों, तो ये ऑक्स मोड के लिए ही होता है। जैसे कि आपने देखा होगा कि जब हम मॉड्यूल में ये पिन को लगाते हैं ऑक्स वाले जैक में, तो ऑटोमेटिक ये हमारा ऑक्स मोड पे चला जाता है और जैसे ही हम इसको निकालते हैं तो ये हमारा नॉर्मल ऑक्स मोड से ये हट जाता है। पहले ऐसा नहीं था, फंक्शन बाद में ये ऐसा लाया गया था, जो शुरुआत में ऐसा फंक्शन बिल्कुल नहीं था, पहले ऑक्स मोड पे इसको करना था, ठीक है। तो यहाँ पे अब जो क्या है कि जैसे ही आप इसको जैक में लगाओगे तो ये ऑटोमेटिक है जो ऑक्स मोड पे चला जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो ऑक्स में जो ये पिन लगे होते हैं, तो आपने ये ज़रूर सोचा होगा कि ये जो पिन होता है, ये नीचे जो एक पिन बना होता है, तो यहाँ पे तो साइड में तीन पिन है ही, जो कि ये हमारा ग्राउंड का है, लेफ्ट और राइट का है। लेकिन यहाँ पे ये किस लिए होता है, तो ये दोस्तों जो हमारा चौथा नंबर पिन है इसी ऑप्शन के लिए बनाया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं ये डी ई टी उसी ऑप्शन के लिए बनाया गया है। जब इसमें क्या करेंगे, ये डी ई टी और जी एन डी जब आपस में शॉर्ट करता है तो ये ऑटोमेटिक हमारा ऑक्स मोड पे चला जाएगा। मैं आपको इस मॉड्यूल में आप देख सकते हैं कि कहीं पे ऑक्स मोड का यहाँ पे ये ऑप्शन नहीं है, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको लगाकर पहले चेक करके दिखाता हूँ।
तो देख लीजिए यहाँ पे ये अभी एफएम मोड है, मैं इसको मोड चेंज करता हूँ। ये ब्लूटूथ मोड है, फिर मैं इसको चेंज करता हूँ, एफएम मोड है, फिर मैं चेंज करता हूँ, ये ब्लूटूथ मोड है। ये ऑक्स मोड पे आता ही नहीं है। यहाँ पे डिस्प्ले में देख सकते हैं, यहाँ पे ऑक्स मोड यहाँ पे लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पे ऑक्स मोड आता ही नहीं है। तो हम क्या करेंगे कि जैसे हम इसको एक दूसरे में शॉर्ट करेंगे तो ये हमारा ऑक्स मोड पे आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको तो नहीं दिखेगा, मैं बैक साइड से ऐसे करूँगा, जैसे कि यहाँ पे इस डी ई टी और जी एन डी वाले को एक साथ जब शॉर्ट करूँगा तो ये ऑटोमेटिक हमारा ऑक्स मोड पे चला जाएगा। मैं आपको यहाँ पे शॉर्ट करके दिखा रहा हूँ, आप देख लीजिए यहाँ पे मैं यहाँ पे इसको लगा दिया, ठीक है। देख सकते हैं ये ऑक्स मोड पे ऑटोमेटिक आ गया और जैसे ही मैं इसको हटाता हूँ ये नॉर्मली जिस मोड पे था ब्लूटूथ मोड पे वो आ जाता है। जैसे ही हम यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे इस प्रकार से जी एन डी और यहाँ पे इसमें जब टच करते हैं तो ये हमारा ऑक्स मोड पर ऑटोमेटिक चला जाता है। मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ, ये मैं टच कर रहा हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। ये ऑटोमेटिक हमारा ऑक्स मोड पे आ जाएगा और जैसे ही हटाएंगे ये हमारा ब्लूटूथ मोड पे आ जाएगा, ठीक है। ठीक इसी प्रकार से इस मॉड्यूल में भी ऑप्शन है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये हमारा लेफ्ट राइट के लिए यहाँ पे तीन पिन बने हुए हैं और साथ में यहाँ पे जो चौथा नंबर आपको ये स्क्वायर में दिख रहा है वो हमारे डी ई टी का ऑप्शन है। यहाँ पे प्रिंट का, यहाँ पे पीसीबी नहीं है तो इसका जो प्रिंट ऊपर दे दिया गया है। तो लेफ्ट राइट के लिए तीन ऑप्शन है, बाकी यहाँ पे डी ई टी ऑप्शन इसमें भी दिया गया है। तो यहाँ पे ये जो चौथा नंबर पिन है उसी में कनेक्टेड होता है यहाँ पे, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये इस पैनल को मैं इसमें लगाकर दिखा रहा हूँ। तो उससे पहले मैं आपको इस जैक को थोड़ा चेक करके दिखा रहा हूँ दोस्तों कि ये हमारा किस प्रकार से काम करता है। तो नॉर्मली हम क्या करेंगे, कंटिन्यूटी मोड पे रखेंगे और यहाँ पे जो हमारा ये ऊपर वाला ग्राउंड है और नीचे वाला भी ग्राउंड है, लेकिन अभी यहाँ पे हमारा कंटिन्यूटी नहीं बताएगा, ये अभी हमारा कोई कंटिन्यूटी नहीं बता रहा है। और जैसे हम इस पिन को यहाँ पे लगा देंगे, यहाँ पे मैंने इसको लगा दिया, अब इसके बाद हम इसमें कंटिन्यूटी चेक करेंगे ऊपर और नीचे यहाँ पे, तो देख सकते हैं यहाँ पे हमारा ये ग्राउंड बन गया, ठीक है। उसी प्रकार से यहाँ पे ये काम करता है। तो चलिए मैं आपको यहाँ पे वायर को कनेक्ट करके और इसमें लगाकर दिखाता हूँ। दोस्तों मैंने यहाँ पे इस जैक में मैंने वायर को कनेक्ट कर लिया है और जो येलो वाला वायर देख रहे हैं ये हमारा चौथा ऑप्शन हो जाता है जो कि डी ई टी का है। तो यहाँ पे चार वायर निकलता है, तो मैं इसको इसमें सोल्डिंग कर लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे इसको वायर को कनेक्ट कर लिया है इस सॉकेट के साथ।
और इसमें आप चाहोगे कि आर सी ए सॉकेट जो होता है होम थिएटर के पीछे जो लगा होता है, वो आप इसमें लगा के अगर आर सी ए सॉकेट को लगाते हो तो वो आपका बिल्कुल काम नहीं करेगा। ये फंक्शन सिर्फ इसी सॉकेट में काम करेगा। चलिए मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। तो मैंने यहाँ पे इसमें सप्लाई दे दिया है और ये हमारा अभी ब्लूटूथ मोड पे है। और जैसे ही हम इसमें लगाएंगे ये जैक को, तो ये हमारा ऑटोमेटिक ऑक्स मोड पे चला जाएगा। यहाँ पे मैं लगाऊंगा, देख सकते हैं ये ऑटोमेटिक ऑक्स मोड पे चला गया। और जैसे ही हम इसको निकालेंगे यहाँ से, ये हमारा ब्लूटूथ मोड पे आ गया। और जैसे हम इसको लगाएंगे ये हमारा चला जाएगा ऑक्स मोड पे। तो दोस्तों यहाँ पे जो डी ई टी का ऑप्शन है बस यही फंक्शन के लिए बनाया गया है। तो आपके पास अगर मॉड्यूल है और डी ई टी का ऑप्शन है तो आप इस ऑप्शन का फ़ायदा उठा सकते हैं। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।